अयोध्या से निकलकर राम मंदिर का मुद्दा पूरे देश में छाया हुआ है। वर्तमान में जिस तरह से राम मंदिर का मसला चारों तरफ सुनने को मिलता है, उससे अलग-अलग तरह के कयास लगाए जा रहे हैं। कांग्रेस पार्टी ने यहां तक कि चित्रकूट से रामपथ गमन यात्रा भी शुरू कर दी और इसका संयोजक बनाया गया था संजीव मोहन गुप्ता को। आइए जानते हैं संजीव मोहन गुप्त रामपथ गमन यात्रा के सहारे कांग्रेस पार्टी को कितना मजबूत बना पाए हैं, संजीव मोहन गुप्त की जुबानी।
नमस्कार, आप देख रहे हैं REWA DARSHAN, मैं जावेद अंसारी। हमारे साथ इस समय मौजूद हैं रामपथ वन गमन समिति के प्रदेश संयोजक संजीव मोहन गुप्त जी, जिन्होंने विंध्य नहीं, प्रदेश नहीं, देश की राजनीति में भी नज़दीकी नज़र रखी है। आइए, इस समय प्रदेश में चुनाव का दौर है, हम इनसे इन्हीं सारे मुद्दों पर बातचीत करेंगे। मेरा सबसे पहला सवाल है, REWA DARSHAN में से आपने बातचीत करने का जो समय दिया उसके लिए मैं REWA DARSHAN की ओर से आपका बहुत आभार प्रकट।
आपका स्वागत है और REWA DARSHAN के माध्यम से पूरे नगरवासियों का, विंध्यवासियों का और प्रदेशवासियों का स्वागत है।
मेरा पहला सवाल, आप प्रदेश संयोजक हैं, प्रदेश संयोजक होने के नाते ये इस बार आपने अपने उसमें शामिल किया है, कांग्रेस ने अपने घोषणा पत्र में भी रामपथ गमन, ये पूरा मामला क्या है और इसको आपने किस नज़रिए से, किस तरीके से तैयार किया है?
देखिए, हम लोग बहुत सालों से ये देखते आ रहे हैं, कांग्रेस हालांकि कभी भी धर्म की, जात की राजनीति से बहुत ऊपर उठ के काम करती है। आपने देखा होगा इतने सालों में कभी भी कांग्रेस की ये पॉलिसी नहीं रही कि वो जातवाद फैलाए या धर्म से धर्म को बांटे, पर आज भारतीय जनता पार्टी ने जिस मोड़ पे राजनीति को लाके खड़ा कर दिया है, उसको हर चीज़ को धर्म से जोड़ने लगे हैं। तो हमने सोचा कि जो एक विवादित स्थल है, जिसका माननीय उच्चतम न्यायालय में प्रकरण लंबित है और जो अपना समय लेगा, हमने ये सोचा कि भाई आज हमारे मध्य प्रदेश में पंद्रह साल से भारतीय जनता पार्टी की सरकार है और जितने वो बड़े-बड़े धर्म के वादे करते थे, सबके चीज़ों के करते थे, भगवान राम के लिए वादे करते थे, उसमें उन्होंने कुछ भी नहीं किया। तो हम लोग ने इस पर विचार मंथन किया और हमने बोला जो हमारे मध्य प्रदेश में चित्रकूट धाम इतना बड़ा धाम है, जहाँ पे भगवान श्री राम ने वनवास के ग्यारह वर्ष काटे हैं और जिस पथ से वो निकले हैं वहाँ पर कम से कम एक पथ बनाया जाए, एक मार्ग बनाया जाए जो लोगों के लिए एक प्रेरणा स्रोत हो। वहाँ जाएं तो लोगों को लगे कि उन्होंने किस कठिनाई से उस समय वहाँ पर वक्त काटा होगा और उनको उससे सीख मिले।
तो इसी को विचार में रखते हुए माननीय कमलनाथ जी ने, हमारे प्रदेश अध्यक्ष ने, उन्होंने उस पर विचार किया और उन्होंने एक वचन पत्र दिया कि नहीं भाई, हम इसको जो है वो बनाएँगे और उससे कम से कम यहाँ पर एक टूरिस्ट का बढ़ावा मिलेगा। टूरिस्ट लोग आएँगे, देखेंगे कि ऐसी जगह भी मध्य प्रदेश में है और वो एक पूरे विश्व के मानचित्र पे आएगा।
इसका मतलब ये माना जाए कि अभी तक भारतीय जनता पार्टी का ये कहना था कि राम हमारे हैं, वो दूसरा अगर कोई इस बात को उठाता था तो वो ये कहते थे कि हमारे मुद्दे को हाईजेक कर लिया। तो क्या ये माना जाए कि आपने हाईजेक किया या वाकई में आप कुछ करना चाहते हैं?
देखिए, मुद्दे को हाईजैक करने वाली कोई बात ही नहीं है। भगवान राम सबके हैं, किसी के पेटेंटेड तो है नहीं या रजिस्टर्ड ट्रेडमार्क तो है नहीं भारतीय जनता पार्टी का या किसी अन्य साधु संतों का। आज आप देखिए, चाहे कोई कंप्यूटर बाबा हो, चाहे कोई भी बाबा हो, सबने दरकिनार कर लिया अपने आप को। नर्मदा का मुद्दा हो, वहाँ पर भ्रष्टाचार है। भगवान राम की आप बात करते हो, अभी आपने सरदार पटेल जी की मूर्ति बनाई, चलिए बहुत अच्छी बात है, ज़रूर बनाना चाहिए। अब आप भगवान राम की मूर्ति बनाने लगे। तो जो अगर हम जिस चीज़ को एक प्रेरणा स्रोत चीज़ बना सकते हैं, जो रामवत पथ का गमन मार्ग है, जहाँ पर भगवान राम स्वयं रहे हैं, तो हमें उसको बनाना चाहिए कि हमें एक प्रतिमाएँ तो कितनी हैं, सैकड़ों प्रतिमाएँ हैं, हजारों मंदिर हैं, लोग उन मंदिरों में जाते नहीं हैं। मंदिरों की स्थिति इतनी क्षीर्ण है, आप जाके देखिए कि वहाँ पर लोगों को गए हुए महीनों हो जाते हैं। तो इस तरीके से ऐसा कोई बात नहीं कि हमने कोई मुद्दा उनसे हाईजैक किया हो। ये कांग्रेस की अपनी सोच है और एक पॉजिटिव सोच है, जिसको कांग्रेस ने एक वचन पत्र के रूप में दिया है। हम वचन देते हैं कि उसको हम करेंगे।
ये तो हुई ये तो हुई रामपथ गमन की बात। अब विधानसभा चुनाव का दौर है, हम आपसे कुछ राजनीति की बात करना चाहेंगे। हम सबसे पहले जानना चाहेंगे, प्रदेश में आप कांग्रेस की क्या भूमिका देखते हैं, क्या स्थिति है?
देखिए, आज एक बात बड़ी स्पष्ट है कि भारतीय जनता पार्टी के पंद्रह साल के शासन में जितना भ्रष्टाचार हुआ है, पहले हमें बोलते थे हमने बीमारू राज्य कर दिया, ये कर दिया, ये कर दिया। आज स्थिति क्या है, आज उसका हम लोग एक आकलन, फेयर आकलन करें। आप लोग यूथ हैं, आप ये देखिए, मैं यूथ कांग्रेस में रहा, मध्य प्रदेश में उपाध्यक्ष रहा स्टेट का, नेशनल लेवल पे मैं रहा, चार चार पाँच पाँच स्टेट का इंचार्ज रहा, बहुत सारे विभागों में मुझे रखा गया और विंध्य से मैं हमेशा से जुड़ा रहा। मेरी पैदाइश REWA की है। आज मध्य प्रदेश में बेरोजगारी जो है अपने चरम पे है, मैक्सिमम पे है।
रेत खनन माफिया का आपको स्थिति पता है। व्यापम में इतनी मौतें हो गई, इतनी मौतें, मौत मौत हो जाना कोई मजाक बात होती है क्या? एक आदमी मर जाता है तो पुलिस उसका इन्वेस्टिगेशन करती है, यहाँ पचास पचास चालीस चालीस आदमी मर गए। आजकल स्थिति क्या है? आप बोलते हो हम इसमें नंबर वन है, आप कृषि में नंबर वन हो। कृषि में नंबर वन हो तो फिर आपको किसानों के ऊपर गोली चलाने की ज़रूरत क्या पड़ रही है? किसानों को उनको दाम क्यों नहीं मिल रहे हैं? आज आपके यहाँ कितने उद्योग आए, आपने इतनी सबमिट की, आप जाके वॉशिंगटन में अपना मजाक उड़ाते हो कि यहाँ की सड़कें वहाँ से अच्छी हैं। आप यहाँ से सतना ही निकल जाइए, देख लीजिए कैसी सड़क है। तो आप इस तरीके का झूठ बोल बोल के, घोषणाएं कर कर के, घोषणाएं कर कर के आप क्या दिखाना चाहते हो?
ये माना जाए कि भारतीय जनता पार्टी ने पिछले पंद्रह साल में लगभग ना के बराबर काम किए, घोषणाएँ ज़्यादा की, काम ना की, नहीं किए।
देखिए, उन्होंने घोषणाएं करी हैं और सबसे बड़ी बात, जो सबसे चिंता की बात है कि यहाँ पर भय का और आतंक का वातावरण हो गया है। माता बहनें हमारी सुरक्षित नहीं हैं, बच्चों के साथ बलात्कार होने लगा है। इससे ज़्यादा घृणित अपराध क्या हो सकते हैं कि घर की बच्चियाँ निकले, कोई छः साल की बच्ची, कोई आठ साल की बच्ची, और भोपाल जैसे शहर के अंदर, राजधानी के अंदर इस तरीके का क्राइम हो रहा है। आपके यहाँ पर डकैत की समस्या आज तक REWA में नहीं हो, सॉल्व हो पा रही है। क्यों, क्या कारण है? आप बोलते हो बहुत बड़ा विकास आपने किया है, आपने क्या किया? आपके यहाँ खुलेआम कोरेक्स बिकती है, यूथ जो है कोरेक्स में डूबा जा रहा है। पहले तो ऐसा नहीं था, अब ये कहाँ से हो गया?
मेरा एक सवाल आपसे है, आपने ये तो प्रदेश की बात की, विंध्य में आप यहाँ से विधानसभा का चुनाव भी पूर्व में लड़ चुके हैं। विंध्य में इस समय चुनाव हो रहे हैं मध्य प्रदेश में, विंध्य में तीस सीटें हैं, REWA जिले में आठ सीटें हैं। इन तीस सीटों और आठ सीटों में आप किस पार्टी को किस तरीके से देखते हैं?
देखिए, ये जो चुनाव है ये इस बार जो है स्थानीय मुद्दों पे होंगे। पहले पिछला चुनाव जो था वो लहर थी, एक मोदी जी की भी लहर थी, और वो मोदी जी की लहर जो है अब वो कम होती दिख रही है, आपने खुद देखा होगा। और जिस तरीके का रुझान लोगों का कांग्रेस की तरफ हुआ है, जिस तरीके से आपकी मूलभूत सुविधाएं हैं REWA में, REWA ज़िले में, आप चाहें उसको अस्पताल को ले लीजिए, आपने बोल दिया हमने सब ये सेंटर बना दिया, वहाँ जाके आप देख लीजिए मशीनें काम नहीं करती, डॉक्टरों की पोस्टिंग नहीं हो पा रही है। क्या हुआ भाई, क्यों नहीं हो पाया? क्या अगर आपने केवल रानी तालाब को ठीक से कर दिया, आपने ठेकेदारी के काम कर दिया, उसको आप विकास बोलते हो?
आज भी नाली वैसी बजबजा रही है, कचरा आप देख लो वैसे ही है, मवेशी वैसे देख लो वैसे ही घूम रहे हैं। क्या हो रहा है ये? आपके यहाँ पर कोर्ट के ऑर्डर हैं, आप देख लीजिए, उसके बाद भी कोई कार्रवाई नहीं हो रही। अगर नगर निगम थोड़े बहुत काम कर दे रहा है तो उसको आप विकास कहते हो? शॉपिंग कॉम्प्लेक्स बना देना विकास होता है? अगर आप इसको विकास कहते हो तो मैं तो नहीं मानता कि ये विकास है। हमारी जो मूलभूत समस्याएँ हैं, अगर आप आज ले लीजिए कि आपने अब अभी आप देखिए सिमरिया के विधायक हैं, उन्होंने कल इस्तीफ़ा दिया। उन्होंने क्या इल्ज़ाम लगाया कि उनको विकास नहीं करने देते। कौन नहीं करने दे रहा, क्या नहीं करने दे रहा, सारा समाचार पत्रों में है। आप विंध्य उत्सव कराते हो, विंध्य उत्सव में आपने विंध्य में क्या कल्चरल डेवलपमेंट किया ये मुझे बता दीजिए आप। आपने राज कपूर ऑडिटोरियम बनाया, बहुत अच्छी बात है भाई, आपने बनाया, यहाँ पर नहीं था। उसकी कीमत इतनी रख दूँ कि क्या REWA वाले अफोर्ड कर सकते हैं उसको? नहीं कर सकते। तो आप क्या कल्चरल डेवलपमेंट कर रहे हो वो मुझे बताओ। आप स्थानीय मुद्दों पे आप चुनाव लड़िए, आप स्थानीय मुद्दों में देखिए, और स्थानीय मुद्दों में मेरा दावा है कि इस बार कांग्रेस निश्चित जीतेगी। अभय मिश्रा एक, उन्होंने भारतीय जनता पार्टी को छोड़ा है, वो यहाँ पर एक विश्वास के साथ आए हैं और उन्होंने बहुत ज़मीन से शुरू किया है और ज़मीन से शुरू करके वो यहाँ तक पहुँचे हैं। मुझे लगता है कि वो निश्चित ही विजय प्राप्त करेंगे और हम सब कांग्रेसी एक साथ हैं, क्योंकि ये चुनाव जो है वो बहुत सारा मुद्दे लेके आ गया है। अगर आप देखें, विंध्य में चुनाव केवल विकास को लेके नहीं है। विंध्य में चुनाव को कभी कोई जाति रूप दे दिया जा रहा है, कभी बीएसपी का कैंडिडेट बदल दिया जाता है, कभी हिंदू मुसलमान का एंगल दे दिया जा रहा है, कभी एट्रोसिटी एक्ट का वो दिया जा रहा है। अभी कल जो घोषणा पत्र, जो वचन पत्र कांग्रेस ने जारी किया है, उससे अगर आप उसको ठीक से पढ़ें तो आप देखिए किसानों के लिए तो एक पूरी हरित क्रांति ले आया है। जिस तरीके की योजनाएँ कांग्रेस ने डिक्लेयर की हैं, इस तरीके की योजनाएँ भारतीय जनता पार्टी ने आज तक सोची नहीं है।
आपका मतलब ये है कि आपकी जो घोषणाएँ हैं, जो योजनाएँ अगर वो पूरी होती हैं तो वाकई में कुछ काम दिखेगा, विकास की बात होगी। मेरा एक सीधा सा सवाल है, इस समय देश में कुछ दिनों पहले एट्रोसिटी एक्ट को लेकर काफ़ी विरोध हुआ, काफ़ी बवाल मचा था, उस पर आपका दृष्टिकोण क्या है?
देखिए, हमारे वचन पत्र में लिखा है कि हम सामान्य वर्ग के लिए एक आयोग गठित करेंगे। हमारी सरकार बनने दीजिए। देखिए, सरकार बनने के सीधे सीधे फ़ायदे बड़े साफ हैं। हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष राहुल गांधी जी आए, जगह जगह जाके वो ये कह रहे हैं कि जिस दिन हमारी कांग्रेस सरकार बनी, दस दिन के अंदर, ग्यारहवां दिन नहीं होगा, मुख्यमंत्री के दस दिन बनने के दस दिन के अंदर किसानों के कर्जे माफ़ हो जाएँगे। हमने लिख दिया, चाहे वो नेशनलाइज बैंक हो, चाहे कोऑपरेटिव बैंक हो, दो लाख तक का ऋण माफ़ हो जाएगा। ऐसे लगभग साठ हज़ार करोड़ रुपए का लोन माफ़ होने वाला है। सबसे पहले हर युवक का फ़र्ज़ बनता है कि वो आगे आए, किसान पुत्र है, ग्रामीण इलाका है ये, शहरी ग्रामीण मिला के है, यहाँ ग्रामीण से लोग शहर में आते हैं पढ़ने के लिए, आए सबसे पहले तो अपने परिवार को कर्जा मुक्त कराए, कांग्रेस को वोट दे, कर्जा मुक्त करा ले। उसके बाद उसको आगे बढ़ने के लिए हम लोग ने बोला है लोकल हम उद्योग लगा रहे हैं, यहाँ पर सोलर प्लांट आ रहा है, यहाँ अल्ट्राटेक सीमेंट आ रहा है, जेपी चल रहा है, उसमें देखेंगे अब साठ परसेंट लोग को यहाँ पर काम मिले, टेक्निकल लोगों को मिला कि हंड्रेड परसेंट यहाँ के लोगों को रोज़गार मिले।
अभी आपने सोलर प्लांट की बात की, एशिया का नहीं या दुनिया का सबसे बड़ा सोलर प्लांट आपके उस विधानसभा से जहाँ से कभी आप विधानसभा का चुनाव लड़े थे, अब उस पर कितने लोगों को रोजगार मिला होगा, आप जरा इसको बताएँगे क्या?
देखिए, अभी तक तो वहाँ पर इतना रोज़गार नहीं मिला है। और जब ये प्लांट की बात चल रही थी, चूँकि यहाँ के जो स्थानीय विधायक हैं वो मेरे बचपन के मित्र भी हैं, हम लोग मिलते रहते हैं, तो हमने भी उनको कहा था कि आप इसको गुड़ क्षेत्र में लगाइए, क्योंकि वहाँ पर जो ज़मीन है वो इतनी बंजर है कि वहाँ पर कुछ और हो नहीं सकता। और वो सोलर प्लांट सौभाग्य है कि लगा है और वो लग के रोज़गार देने लगे और उसमें यहाँ के लोगों को रोज़गार मिले, उसके लिए हम लोग संघर्ष करेंगे। हमारी सरकार बनेगी तो निश्चित हम ये सुनिश्चित करेंगे कि लोगों को उसके लिए स्किल डेवलप की जाए और वहाँ पर उसको सौ प्रतिशत रोज़गार मिले।
ये थी स्थानीय मुद्दों की बात। मेरा एक सवाल है, विधानसभा चुनाव के बाद यहाँ जो तस्वीर उभरेगी, निकट भविष्य में लोकसभा के चुनाव भी होने हैं, तो आप क्या देखते हैं, किस तरीके की भूमिका होगी, क्या वातावरण निर्मित होगा, क्या असर होगा इस चुनाव का?
देखिए, ये चुनाव जो है ये बहुत बड़ा असर डालने वाला है। मैं आपको बता दूँ, राजस्थान में भारतीय जनता पार्टी को मुंह की खानी पड़ेगी। मध्य प्रदेश में कांग्रेस सरकार बनाएगी, भले ही वो बीस सीट से सरकार बनाए, तो सरकार बनना तय है।
उसके बाद छत्तीसगढ़ में आप देखिए, वहाँ आतंक का वातावरण, माओइस्ट का वातावरण आज तक नहीं ख़त्म हुआ। वहाँ पर अभी भी इस माओइस्ट अटैक इस तरीके से हो रहे हैं, नक्सली हमले इस तरीके से हो रहे हैं। पंद्रह साल से सरकार कर क्या रही है, सो रही है। और मुझे बड़ा कभी कभी बड़ा दुख होता है, मोदी जी इतने पॉपुलर लीडर हैं, उसके बाद माओइस्ट के लिए वो कांग्रेस को और उसके ऊपर आरोपित करते हैं। अपने मुख्यमंत्री को नहीं कहते कि पंद्रह साल से यहाँ बैठे हो, तुम कर क्या रहे हो? उनके आने से दो दिन पहले वहाँ पे हमले होते हैं तो क्यों भाई का वातावरण बना रखा है आपने? क्या कारण है? तो निश्चित जब यहाँ के इस तरीके के परिणाम आएँगे, आप मेरी बात मानिए, डिमोनेटाइजेशन से लोग इतना परेशान हैं, उसके करते जिस तरीके के उद्योग बंद हुए हैं, उसके करते जिस तरीके से रफाल में रफाल में मोदी जी जवाब नहीं दे पा रहे हैं, उसके बाद अंबानी को जिस तरीके से फ़ायदा पहुंचाया जा रहा है, विजय माल्या का केस सीबीआई ने वीक पेपर लगाए, वो खारिज हो गया है।
कल मेरी यहाँ पर आप पार्टी के एक बड़े नेता संजय सिंह जी REWA आए थे, मेरी उनसे बात हुई, उन्होंने कहा मोदी सरकार आज तक की सबसे भ्रष्टतम सरकार है। क्या आप उनकी बात से इत्तेफाक रखते हैं?
देखिए, भ्रष्टतम सरकार है वो प्रमाण दें, भ्रष्ट सरकार तो है, ये तो आदरणीय राहुल गांधी जी भी कहते हैं, और बहुत सीधा सीधा दिखता है रफाल का पैसा किस तरीके से अनिल अंबानी की जेब में डाला उन्होंने, तीस हज़ार करोड़ रुपए। हिंदुस्तान एरोनॉटिकल लिमिटेड कंपनी बरसों से हमारे यहाँ हवाई जहाज़ बना रही है, मिग बनाए, सारी चीज़ें बनाई। आप उसका कॉन्ट्रैक्ट जो है वो आप ऐसी कंपनी को देते हो जिसने आज तक कोई हवाई जहाज़ नहीं बनाया, जिसने सुई नहीं बनाई, उसको दे रहे हो आप। ये कौन सा तरीका है? ये किस तरीके के आप डील कर रहे हो? क्या कुछ उद्योग पूंजीपतियों के लिए केवल चार पांच वो भी चुने हुए चिन्हित लोगों के लिए आप केवल सरकार चला रहे हो? तो दिख रहा है ना कि आपने पाँच साल के अंदर और पिछले पंद्रह साल में भारतीय जनता पार्टी के कार्यालयों के वेशभूषा देख लीजिए आप क्या है, तो अपने आप समझ आ जाएगा। आज भी कांग्रेस का दफ्तर जो चौबीस अकबर रोड पर है और उनका देख लीजिए आलीशान फाइव स्टार होटल है, चाहे वो भोपाल हो चाहे कहीं भी हो, आप देख लीजिए, अपने आप फ़र्क पता चल जाएगा। जो कल को मोटरसाइकिल से घूमते थे, चार पहिए के वाहन इस, इस, इस तरीके से ऐसे रखे हुए हैं, घरों में चार चार पाँच पाँच रखे हुए हैं, तो कहाँ से पैसा आ रहा है ये?
मेरा अंतिम सवाल, विंध्य में तीस सीटें, REWA जिले में आठ सीटें, किस पार्टी को आप कितनी सीटें देंगे?
मैं REWA में आठ में से लगभग सात सीटें कांग्रेस को दूँगा। एक सीटों में कोई जाति समीकरण ऐसा मुझे लग रहा है कि उससे फ़र्क पड़ सकता है, लेकिन अगर लोग किसानों ने मन बना लिया है और युवा जो हैं इसमें बहुत अहम भूमिका निभाने वाले हैं। अगर युवाओं ने मन बना लिया है, जिस तरीके की उन लोगों को सब्सिडी, जिस तरीके के उन लोगों को लोन देने के हमने वचन पत्र में दिए हैं कि उनको पचास लाख तक का लोन, उनको दस लाख रुपए तक का लोन लोअर इंटरेस्ट पर, उनको ट्रेनिंग, उनको रोज़गार भत्ता, बेरोज़गारी भत्ता हमने लिखा है कि हम देंगे दस हज़ार रुपये तक का, तो ये सब मिलेगा और उनकी आयु भी बढ़ाई जाएगी। जो आयु सीमा है उसको दो साल के लिए बढ़ाया जा रहा है ताकि वो एलिजिबल हो सकें, आगे उनको रोज़गार मिल सके।
ये थे हमारे साथ रामपथ गमन समिति के प्रदेश संयोजक संजीव मोहन गुप्त, जिन्होंने अपनी बड़ी बेबाकी से अपनी बात रखी। उन्होंने विकास के मुद्दे पर कहा कि विकास की बात देखनी हो तो भारतीय जनता पार्टी के पूरे देश के कार्यालयों को देखिए, आपको दिख जाएगा, और कांग्रेस के कार्यालय आपको साफ दिख जाएगा विकास किसका किस तरीके से हुआ है। हम आगे भी इनसे विधानसभा चुनाव के दौरान लगातार छोटे-छोटे मुद्दों पर बात करते रहेंगे। तब तक के लिए जावेद अंसारी को इजाज़त दीजिए। आप आगे की जानकारी के लिए भी लगातार REWA DARSHAN देखते रहिए। हम आपको लगातार सारी जानकारियां आप तक पहुंचाते रहेंगे। तब तक के लिए नमस्कार।
मध्य प्रदेश में पिछले पंद्रह वर्षों से भारतीय जनता पार्टी की सरकार है। पिछले चुनाव में उनका बेहतर प्रदर्शन रहा। 2003 से कांग्रेस पार्टी का सुपड़ा साफ हो चुका है। उम्मीद लगा रही है कांग्रेस पार्टी की आगामी चुनाव में बेहतर प्रदर्शन करके वह बीजेपी को हरा पाएगी और प्रदेश में सरकार बना पाएगी। लेकिन यह तो वक्त ही बताएगा कि कांग्रेस पार्टी कितनी कामयाब होती है। लोकतंत्र की यही है पुकार, वोट देना अब की बार। वोट के वादों के साथ आप भी मतदान केंद्र में जाइएगा और वोट जरूर करिएगा। आज बस इतना ही, हमें दीजिए इजाजत, नए मुद्दे के साथ फिर होंगे हाजिर। तब तक के लिए नमस्कार।
Audio Jungle.